मुख्यमंत्री कन्यादा ने उम निकाह योजना के तहट विवाहों में दिये जाने वाले सामान की गुर्वत्ता में खराबी की शिकाती मिल रही थी जिस पर संग्यान लेते हुए मुख्यमंत्री चौहान ने कहा कि अब हम बेटी की हाथ में सीधे 49000 का चेक देंगे जिससे बेटी और जमाई जो चाहें वो अपनी मनपसंद का खरीद सकें मुख्यमंत्री चौहान ने कहा कि भारती ये जनता पार्टी की सरकार ने माताओं बहनों की जिंदिगी आसान बनाने के लिए कई कदम उठाई हैं लाडली लक्ष्मी योजना की लाभ आप देखी चुके है अब आप लाडली बहना योजना की लाभ भी जल्द ही देखेंगे मुख्यमंत्री चौहान ने कहा कि हमने तय किया था कि हमारी बेटियों को किसी के लिए बोज नहीं रहने देंगे इसलिए हमने मुख्यमंत्री कन्यादान योम निकाह योजना निकाली जिसमें हम एक वो घट्या क्वालिटी का आजाता है अब चेक देने से वो अपना मनबसं सामान खरीद लेंगे मुख्यमंत्री चोहार ने कहा कि लाड़ी बहना यूजना के तहत एक करोण 25 लाक लाड़ी बहनों का राइस्क्रेशन हो गया है दस जूम से सभी के खातों में हजार रुपए आजाएगा अपने करन्यादान यूजना में बेटियों की साधी में हम 56,000 रुपया एक बेटी पर खर्च करते हैं 49,000 रुपय का सीधा चेक बेटी को देते हैं यह चेक अब इसलिए दे रहें कि कई बार सामान की उनको जरूरत है कि नहीं है और खरीदने में कोई धकिया आ गया दूसरा आ गया ऐसी कई तरह की चीज़ें आ जाती है तो अब टै किया है हम सामान काई को खरीदें बेटी खुद जाए बेटी और दामान और अपनी पसंद का सामान खरीदें लाड़नी बेहना योजना यह अभी रजिस्ट्रेशन पूरा हो गया है सूची हमने प् आपतियां जादा आई दें एक करोड़ पचीस लाख बेहने रेजिस्ट्रेशन करवा चुकी है और कोई हजार दो हजार पांच हजार आपतियां आई तो आप यह मानी के लगबग सभी बेहनों को दस जून से उनके खाते में एक हजार रुपया डालना कारंब कर दिया जा सभी पात्र महिलाओं को दिया गया है इसके तहद उन्हें प्रतिमाह एक हजार रुपय दिये जाएंगे ये राशी सीधे उनके बैंक खातों में पहुंचाई जाएगे योजना की प्रत्रिया बेहसरल और निशुलक है योजना से जुड़ने के लिए बेहनों को कहीं भट 0800 एवं वेबसाइड cmlaadlibehna.mp.gov.in पर ब्राप्त की जा सकती है प्राप्त की जा सकती है